Hello friends, welcome to EduHub online classes. दोस्तों, आज मैं आपके साथ van vibhag bharti, वन विभाग के अंदर 2023 के लिए बहुत बड़ी भर्ती ये आई है। 7400 पदों पर यह वैकेंसी होने वाली है। दोस्तों, आपको मेरे इस चैनल के अंदर सारे गवर्नमेंट एग्जाम, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम हो रहे हैं उसके ऊपर सारे वीडियो मिल जाएंगे और डिटेल में आपको यहाँ पर समझाया जाएगा। कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं van vibhag bharti के बारे में। वन विभाग के अंदर 7400 पदों पर यह वैकेंसी आई है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसका जारी हो चुका है। 8 जनवरी से फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है वो 9 फरवरी 2023 रहने वाली है। आइए इस वीडियो में हम आपके साथ में एज, क्वालिफिकेशन और सैलरी पे भी डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, वन विभाग के अंदर 7400 पदों पर यह वैकेंसी है, जिसके अंदर 3 पोस्ट है। पहला है वन रक्षक जो कि 3200 पदों पर, दूसरा है वन रेंजर जो कि 2152 पदों पर, और तीसरा है वन्य जीव रक्षक जो कि 2048 पदों पर। तो टोटल जो है आपके 7400 पदों पर यह वैकेंसी है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि क्या क्वालिफिकेशन रहेगी। वन रक्षक यानी कि फॉरेस्ट गार्ड के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास ट्वेल्थ, अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप जो है फॉरेस्ट गार्ड यानी कि वन रक्षक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वन क्षेत्रपाल यानी कि फॉरेस्ट रेंजर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आप ग्रेजुएट हैं यानी कि बीए, बीकॉम, बीएससी, अगर आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आप जो है फॉरेस्ट रेंजर यानी कि वन क्षेत्रपाल के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा है आपका वन्य जीव रक्षक। वन्य जीव रक्षक के लिए अगर आप टेंथ पास है तो भी आप वन्य जीव रक्षक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात हमने क्वालिफिकेशन के ऊपर डिस्कस कर लिया है। अब क्या होगा दोस्तों, जब भी आप वन्य जीव विभाग, वन्य विभाग के अंदर अप्लाई करते हैं तो पहला आपका रिटन टेस्ट और दूसरा आपका फिजिकल टेस्ट होता है। तो फिजिकल टेस्ट के लिए यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ये क्राइटेरिया होना चाहिए। ठीक है, इस क्राइटेरिया को ध्यान में रखते हुए ही आप जो है अप्लाई करें। रनिंग क्या रहेगा, रनिंग नहीं है, बहुत ही सिंपल है इसके अंदर फिजिकल। अगर आप फॉरेस्ट गार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 4 घंटे में 25 किलोमीटर आपको कवर करना है। वहीं फीमेल के लिए 4 घंटे में केवल 16 किलोमीटर कवर करना है। तो ये आपकी जो फिजिकल टेस्ट होगा उसके अंदर आपका ये आएगा दोस्तों। फिर सैलरी की बात करते हैं तो फॉरेस्ट रेंजर की सैलरी की बात करूं तो पच्चीस पैंतीस हजार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ तक आपकी फॉरेस्ट रेंजर की सैलरी रहेगी।
forest guard की बात करें तो 5200 से लेकर 20200 आपकी फॉरेस्ट गार्ड की सैलरी रहने वाली है। वाइल्ड लाइफ गार्ड की बात करें तो 18000 से लेकर 56900 तक आपकी वाइल्ड लाइफ की जो है पे स्केल रहने वाला है। तो ये आपका है दोस्तों कि क्या सैलरी रहेगी उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब एज के ऊपर डिस्कस करते हैं। फॉरेस्ट गार्ड के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो 18 से 27, फॉरेस्ट रेंजर के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो 21 से 38 और वाइल्ड लाइफ गार्ड के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो 18 से 27, यानी कि फॉरेस्ट गार्ड और वाइल्ड लाइफ गार्ड के लिए 18 से 27 है और फॉरेस्ट रेंजर के लिए 21 से 38 साल आपकी एज इसमें रहने वाली है। तो दोस्तों ये आपको मैंने पूरी डिटेल यहाँ पे प्रोवाइड करा दी है। ऑनलाइन आवेदन 8/1/2023 से 9/2/2023 तक आप अप्लाई कर सकते हैं और जो आपका जो एडमिट कार्ड है वो आप 23/4/2023 को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में या मेरा व्हाट्सएप नंबर इसमें रहेगा उस पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।